सोने के आबुशन पहने अगर पैरों में तो होगा भारी नुक्सान जय भेरो वाबा मेरे पिरिये दर्शकों नमस्कार मैं जोतिशाचार्य प्रवीन और आप देख रहे हैं एस्ट्रलोजी टूडे यूटूब चैनल हमारा मित्रो आबुशन पहनना हर नारी की पहली पसंद होता है हमारी भारते संस्कृत में पुराणों में सास्त्रों में भी आबुशनों का महतों बताया गया है हमारे देवी देवताव को भी सोने आबुशन बहुत प्रिये थे मित्रो आज का ये वीडियो इसी विश्य पर है आज हम आपको बताएंगे कि सोने के आबुशन पैरों में क्यों नहीं पहनने चाहिए वैसे तो सोने के आबुशन पैनने में बेद सुन्दर लगते हैं लेकिन धार्मिक मानताएगे नुसार सोने के आबुशन को पैरों में नहीं पहनना चाहिए मित्रो धर्म के नुसार बगवान श्री हरी विश्नु को सोना अतेंथ पिरिये है इसलिए इसे नावी या कमर से नीचे नहीं पहनना चाहिए ऐसी मानता है कि यदि आप पैरों में सोना पहनते हैं तो आप भवान विश्नु को नराज करते हैं और भवान विश्नु की तरह ही माता लक्षमी जी को भी सोना अतेंथ पिरिये होता है और सोने में मा लक्षमी का वास होता है और यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको आर्थिक संगट का भी सामना करना पड़ सकता है मित्रों ये थी दार्मिक मानता लेकिन पैरों में सोने के आप उसन ने पहनने का एक विज्ञानिक दस्टिक कोन भी है और वो ये है हमारे सरीर जो की पंस्तताव से निर्मित है जिसमें सरीर के उपरी भाग को ठंड़क और निचले हिस्से को गरहमाट की जरूत होती है और सोने के आप उसन सरीर में गर्मी को बढ़ाते है ऐसे में यदि आप पैरों में सोने के आप उसन पहनेंगे तो आपका मस्तिक गरम रहता है और सरीर को नुक्सान हो सकता है इसलिए पैरों में चांदी के आवुषन पहने जाते हैं क्योंकि चांदी से उत्पन होने वाली ठंडक मस्तिक को ठंडा रखती है जिसे की सरीर का तामान संतुलित बना रहता है तो मित्रो ये था आज का विश्यत कि हमें सोनने के आवुषन पैरों में क्यों नहीं पहनने चाहिए तो मेरे पिरेदर्स को अगले वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि सोनने के आवुषन पहनने से क्या-क्या लाब मिलता है कौन सा ग्रह मजबूत होता है और कब पहनना चाहिए लेकिन पैरों में नहीं पहनना चाहिए नावी से उपर-उपर सोनने के आवुषन पहनने चाहिए और कब पहनने चाहिए ये भी बताऊँगा इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप देख पाए और मेरे पिरियदस्ट को जोतिस सास्तर से जुड़ा मतलब विग्यानिक सास्तर आपके मन में भी अगर है समस्षा है तो आप स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर हमसे संपर्ख कर सकते हैं और अपनी समस्षा का समादान आप करवा सकते हैं और अपनी कुड़ली का अच्छी तरह से विशलेशन करवा कर आप ये भी जान सकते हैं कि आप के लिए कौन सी धातु जो है अच्छी रहेगी मतलब चांदी अच्छी रहेगी या सोना अच्छा रहेगा या तंबा अच्छा रहेगा तो मेरे पिरे दोसको आप दिये गए नमरों पर संप्रक करें तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं हगले वीडियो में जाए भैरो बाबा की